नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको तरह तरह के पकौड़े खाकर अगर बोर हो गए हैं तो एक बार Onion rings बना करके खाइए, बिल्कुल अलग टेस्ट लगेगा। और ये बहुत ही क्रिस्पी और करारा होता है। ये बाहर से बिल्कुल करारा और अंदर से ये प्याज का बहुत ही अच्छा लच्छा रहता है। इसे आप किसी भी डिप के साथ, चटनी के साथ खा सकते हैं, कभी भी, चाय के साथ भी। ये बहुत ही बढ़िया होता है तो एक बार ज़रूर बनाएँ। तो सबसे पहले हम एक डिप बनाएँगे तो ये टंगा हुआ दही है, चार बड़े चम्मच। उसे हम ले लेंगे, एक छोटा चम्मच शुगर पाउडर लेंगे, थोड़ा सा दो पिंच नमक लेंगे और साथ में थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसके जगह उसका पाउडर हो तो वो भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और एक चौथाई चम्मच हम विनेगर डालेंगे और फ्रेश धनिया पत्ता है उसे हम डाल लेंगे, बहुत बारीक काट करके। इससे हमारा ये डिप बहुत ही अच्छा बनेगा। तो इस तरह से हम इसे अच्छी तरह मिक्स कर करके इसका एक अच्छा सा थिक सा डिप बना लेंगे। तो ये खाने में बहुत ही अच्छा एक अलग टेस्ट लेगा। आप वैसे आप चटनी के, किसी चटनी के साथ भी आप खा सकते हैं। तो ये डिप तैयार हो गया है। और आगे हम इसका एक पेस्ट बनाएँगे थिक सा। तो दो बड़ा चम्मच हम डालेंगे मैदा और दो बड़ा चम्मच डालेंगे कॉर्नफ्लोर। साथ में टेस्ट के अनुसार नमक डालेंगे हम। और डालेंगे हम आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च का पाउडर है वो भी आधा छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक गाढ़ा सा बैटर बना लेंगे हम। पानी थोड़ा थोड़ा करके ही डालें, नहीं तो ये ज़्यादा पतला हो जाएगा तो फिर प्याज पे कोट नहीं हो पाएगा। तो इस तरह से हम इसका बना लेंगे एक पेस्ट ठीक सा। ये तैयार हो गया है। तो अब हम प्याज को कट करेंगे। प्याज देखिए इतना मोटा मोटा लच्छा कट करेंगे और बाहर वाले जो रिंग्स है उसे निकाल लेंगे और छोटे छोटे पीसेस को हम अलग हटा लेंगे। तो सबसे पहले एक मैदा लेंगे हम, आधा कप मैदा लेकर के इसमें हम अच्छी तरह से कोट कर लेंगे अपने Onion rings को।
इस तरह से देखिए मैदा अच्छी तरह कोट हो गया है। अब हम डालेंगे इस बैटर में तो ये अच्छी तरह से इसमें चिपक जाएगा और ये अच्छी तरह से चिपकेगा तभी ये ब्रेड क्रम है वो चिपकेगा। तो इसे ऊपर नीचे करके हम एक फोक के हेल्प से एक्स्ट्रा जो बैटर निकाल लेंगे और ये Painco breadcrumbs है तो इसमें हम डाल देंगे। चारों साइड से अच्छी तरह से कोट कर लेंगे, कोई ऐसा भाग नहीं होना चाहिए। और Painco breadcrumbs बनाने की जो विधि है वो हमारे चैनल में है, आप देख सकते हैं। और इसे दोनों तरफ से अच्छी तरह से हम कोट कर लेंगे। तो ये जितना अच्छा से कोट होगा उतना ही ये करारा बनेगा। इसी तरह से एक पीस और बना के दिखा रहे हैं। तो इसे भी हम डिप कर लेंगे बैटर में और इसे हम फिर निकाल करके ब्रेड क्रम्स में डालेंगे। और इसके ऊपर अब अच्छी तरह से ब्रेड क्रम्स को डाल देंगे चारों साइड से। इस तरह से ये हमारा देखिए एक Onion rings है, वो फ्राई करने के लिए तैयार है। अच्छी तरह से चारों साइड लग जाना चाहिए। जितना अच्छा से ब्रेड क्रम्स लगा रहेगा उतना ही अच्छा ये करारा बनेगा। तो इस तरह से सभी रिंग को हम इस तरह से बना करके तैयार कर लेंगे। इसके बाद हम गैस पे कढ़ाई में तेल डालेंगे और उसे हम गर्म होने देंगे। तो तेल जब हमारा गर्म हो जाए फिर इसमें हम डालेंगे ये रिंग्स हैं, ज़्यादा नहीं डालेंगे हम, जितना तेल उस हिसाब से, नहीं तो हमारा तेल और ठंडा हो जाएगा। तो इतने में चार चार करके ही हम फ्राई करेंगे। जब इसका कलर थोड़ा चेंज होगा उसके बाद इसे हम पलट देंगे। तो देखिए इसमें कितना अच्छा गोल्डन कलर आ गया है एक साइड में। इसी तरह से दूसरे साइड में भी पलट देंगे और इसी तरह से हम इसे फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो एक एक करके हम इस तरह से फोक के हेल्प से निकाल लेंगे और इससे बहुत ही आसानी होता है पलटना निकालना। इसी तरह से दूसरी बार भी हम डाल देंगे।
तो इस तरह से हमारा Onion rings बन करके तैयार है, क्रिस्पी करारा और टेस्टी सा। तो ये डिप के साथ खाइए, खिलाइए। अगर इसकी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।